Hello friends, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में raja ram mohan roy ke bare me जानेंगे, जो एक महान समाज सुधारक, विचारक और अपने समय से काफ़ी आधुनिक सोच रखने वाले व्यक्ति थे। इन्होंने समाज में हो रहे अनेक कुरीतियों को सुधारने के लिए कई विशेष कार्य किए थे। इन्होंने कई विश्वविद्यालय भी बनवाए थे, इसलिए इन्हें महान समाज सुधारक के रूप में जाना जाता है। तो जानेंगे इस वीडियो में raja ram mohan roy से जुड़ी अनेक बातें। So let us start. Raja Ram Mohan Roy को भारतीय पुनर्जागरण का अग्रदूत और आधुनिक भारत का जनक कहा जाता है। इनके पिता का नाम Ramakant तथा माता का नाम Tarini Devi था। इनका जन्म Bengal में 1772 में एक ब्राह्मण परिवार में हुआ था। 15 वर्ष की आयु तक इन्हें Bengali, Sanskrit, अरबी तथा फारसी का ज्ञान हो गया था। इन्होंने अपनी अल्प आयु में काफ़ी भ्रमण किया था। इन्होंने 1809 से 1814 तक ईस्ट इंडिया कंपनी में काम भी किया था। इनके जीवन में एक घटना हुई जो इनके दिमाग पर अमिट छाप छोड़ गई। अपने बड़े भाई की मृत्यु के बाद उनकी पत्नी को अपने मृत पति के चिता पर स्वयं को सती होने के लिए मजबूर होना पड़ा। तब इन्होंने हिंदू समाज से इस बुराई को हमेशा के लिए जड़ से मिटाने का संकल्प लिया और इन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी की नौकरी छोड़कर अपने आप को राष्ट्र सेवा में झोंक दिया। वह बाल विवाह, जातिवाद, बहुविवाह और महिलाओं के ऊपर हो रहे शोषण जैसी अन्य सामाजिक बुराइयों के खिलाफ समान रूप से और दृढ़ता से लड़ाई लड़े थे। 1815 इनके जीवन में निर्णायक साबित हुआ, जब इन्होंने स्वतंत्र रूप से सामाजिक बुराइयों, सुधारों और धर्मशास्त्रीय मुद्दों पर चर्चा करने के लिए एक प्रकार के आंतरिक सर्कल की स्थापना की। आंतरिक चक्र Calcutta में सप्ताह में एक बार मिलता था और विभिन्न मुद्दों पर विचार विमर्श किया जाता था। मंडली में Dwarkanath Tagore, Nand Kishore Bose, Brindaban Mitra और कुछ अन्य लोग शामिल थे। अपने सामाजिक दायित्वों और जिम्मेदारियों के प्रति सचेत इन लोगों ने विभिन्न मुद्दों पर लेख लिखे, जो उनके दिल के बहुत करीब थे और उन्हें बांग्ला राजपत्र में प्रकाशित किया गया। अलेक्जेंडर डफ ने भी raja ram mohan roy का समाज सुधार में सहयोग दिया। इन्होंने 20 अगस्त 1828 को ब्रह्म सभा की स्थापना की, जिसे बाद में ब्रह्म समाज के रूप में जाना जाने लगा। यह उनके अथक प्रयासों और sati pratha के खिलाफ धर्म युद्ध के कारण था कि आखिरकार दिसंबर 1828 में सरकार द्वारा इसे प्रतिबंध कर दिया गया। sati pratha को गैरकानूनी और दंडनीय अपराध मानते हुए एक कानून पारित किया गया।
Raja Ram Mohan Roy अच्छी तरह से जानते थे कि सामान्य रूप से भारतीय समाज और विशेष रूप से हिंदू समाज कई सामाजिक और धार्मिक बुराइयों और अंधविश्वासों से पीड़ित है। मुख्य रूप से शिक्षा और तर्कसंगत सोच की कमी है, इसलिए इन्होंने विज्ञान के अध्ययन का प्रचार किया और गांवों, कस्बों और शहरों में स्कूल खोले। 1822 में इन्होंने खुद का एंग्लो हिंदू स्कूल खोला। बाद में इन्होंने एक वेदांत कॉलेज भी स्थापित किया। इन्होंने Bengali व्याकरण पर पहली पुस्तक लिखी और कई भजन और गीतों की रचना की। इन्होंने Bengali और अंग्रेजी में कई साप्ताहिक पत्रिकाओं के प्रकाशन की शुरुआत करके पत्रकारिता के एक नए युग की शुरुआत की और इसलिए इन्हें भारतीय पत्रकारिता के पिता के रूप में नामित किया गया था। इन्होंने Brahmanical Magazine, Sambad Kaumudi, Mirat-ul-Akhbar जैसे स्तरीय पत्रों का संपादन प्रकाशन किया। Bangdoot एक अनोखा पत्र था। इसमें बांग्ला, हिंदी और फारसी भाषाओं का प्रयोग एक साथ किया जाता था। इन्होंने 1821 में एक ब्रिटिश जज द्वारा एक भारतीय प्रताप नारायण दास को कोड़े लगाने की सजा दी गई, फलस्वरूप उसकी मृत्यु हो गई। इस बर्बरता के खिलाफ राय ने एक लेख लिखा। 1830 में ये अपने परिवार के साथ इंग्लैंड के लिए रवाना हुए, जहां उनका स्वागत किया गया। Raja Ram Mohan Roy को देखने के लिए कई प्रसिद्ध हस्तियां आई और उन्होंने राजनीतिक लोगों के अलावा कई महत्वपूर्ण मुद्दों पर उनके साथ चर्चा की। इंग्लैंड में इनका बहुत व्यस्त कार्यक्रम था और 11 सितंबर 1833 को गंभीर रूप से बीमार पड़ जाने के कारण 27 सितंबर 1833 को उनकी मृत्यु हो गई। 1964 में भारत सरकार ने raja ram mohan roy की स्मृति में एक डाक टिकट भी जारी किया। तो ये थी पूरी जानकारी raja ram mohan roy जी के बारे में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, subscribe and comment.